Good morning dear students. Gayatri Vidya Mandir senior secondary school Sanchore के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, हमारा जो लेसन है थर्ड थॉट्स, जिसको हम लर्न कर रहे हैं, आपको बता दें कि जितनी भी ये वोकेबलरी आपके सामने आपको दिख रही है, इस सभी शब्दकोश के जो भी ये डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, इन सभी के बारे में हम पिछले वीडियो में पहले से ही डिस्कस कर चुके हैं। और अब हमारा जो भी बचा हुआ भाग है इस पाठ का, आज हम उसको पूरा करने का प्रयास करेंगे। तो इनके बारे में तो आपको पता ही है, इंसिडेंट एक घटना है, एक्सटॉर्ट यानी ऐंठ लेना, डिसास्टरसली यानी बुरी तरह से, ब्रिज वैसे तो पुल को भी बोलते हैं इस प्रकार से, लेकिन यहाँ पे इसका जो तात्पर्य है वो ताश का एक खेल है, और यानी विचित्र है, एम्पल यानी बहुत अधिक, ड्यूशियर यानी एक उपहार होता है, ठीक है, फाइन आर्ट स्पेकुलेटर यानी कला को परखने वाला, मेक फिगर यानी सफल होना या पहचान बनाना, मैग्नेटिज्म यानी सफलता, ठीक है, और इम्पल्सिव यानी भावुकता से भरी हुई बातें, मैग्नेट्स यानी व्यापारी। तो ये शब्दकोश अब आपके जो आप अगला पार्ट बचा हुआ पढ़ेंगे उसमें मिलेगा। तो हम देखते हैं कि हमारा बचा हुआ जो शेष भाग है वो क्या कहता है। हाँ देखें डियर स्टूडेंट्स, हमने जो लास्ट टाइम पिछले वीडियो में जो हमने पैराग्राफ लिया था वो हमने इस पैराग्राफ को शुरू किया था, जिसमें केवल थोड़ा सा ही पार्ट आपका हो पाया था, और आज हम उससे आगे पढ़ने का प्रयास करते हैं। आपका यहाँ तक का जो पैराग्राफ है वो यहाँ तक हमने लर्न कर लिया था, जिसमें आपको एक बार पुनः मैं बताने का प्रयास करता हूँ कि पहली बार जब उसे इतना बड़ा लाभ प्राप्त हुआ, जो लाभ था आपका forty nine point ten shillings यानी उनचास पाउंड और दस शिलिंग का लाभ उसको होता है, अर्थात उसने उस ड्राइंग को पचास पाउंड में बेचा था। तो वो डिसाइड करता है, ये निश्चय करता है कि मुझे इस लाभ का आधा हिस्सा जो है उस व्यक्ति को, उस व्यापारी को दे देना चाहिए जिसने मेरे साथ अच्छा व्यवहार किया था, और अब ये मेरा कर्तव्य है कि मैं भी उसके प्रति अपना अच्छा व्यवहार प्रदर्शित करूं।
तो उसने पहले तो आधा हिस्सा बेच, भेजने का निश्चय किया था, लेकिन फिर उसने विचार किया, उसने सोचा कि आधा हिस्सा तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि ये तो मैं था जिसने उसकी प्रोबेबिलिटी को, उसकी संभावना को पहचाना था उस ड्राइंग की। वो व्यक्ति तो अपने ही व्यापार में पूरी तरह से असफल हो गया था। तो उसने फिर अंततः ये डिसाइड किया कि अब मैं उसको केवल टेन पाउंड्स, क्या सोचा उसने कि मैं टेन पाउंड्स उसको भेजूँगा। वो करा मुझे नींद अभी भी नहीं आ रही थी, मैंने शॉर्ट स्टोरीज़ की एक कहानी जो है पढ़ी और उसके बाद फिर से मैंने सोने का प्रयास किया और मैं फिर से सोचने लगा। और फिर से सोचते सोचते वो सोच रहा है, वो कह रहा है कि मैं उसको दस पाउंड भी क्यों दे दूँ, क्योंकि मेरे द्वारा उसको दस पाउंड दिया जाना अपने कस्टमर्स के प्रति, ग्राहकों के प्रति उसके मन में एक गलत संदेश देगा और वो निश्चित रूप से इसी प्रकार के पत्रों का डेली प्रतिदिन इंतज़ार करेगा। लेकिन कोई भी उसका ग्राहक मेरे जितना उदार और ईमानदार नहीं होगा जो उसको इतनी बड़ी रकम भेज दे। तो मैंने डिसाइड किया कि दस पाउंड न भेज करके मैं उसको केवल कितने पाउंड भेजूँगा, फाइव पाउंड्स भेज दूँगा। तो फिर अगली सुबह तब मैं फिर सो गया। फिर अगली सुबह जब मैं तैयार हो रहा था, ये हमने यहाँ से पढ़ना शुरू किया था कि अगली सुबह जब मैं तैयार हो रहा था तो मैंने फिर से उस व्यापारी के बारे में विचार किया, मैंने फिर से उसके बारे में सोचा कि मैं उसको ये पाँच पाउंड भी क्यों दे दूँ। अगर देखा जाए तो प्रत्यक्ष रूप से मेरे जीवन में पहली बार मुझे इतना अधिक लाभ, फाइनेंशियल को यानी इतना अधिक लाभ प्राप्त हुआ था, और वो भी मैं इस लाभ का इतना बड़ा हिस्सा देते हुए इसको स्पॉइल यानी नष्ट कर दूँ। क्या ये व्यापार की गॉडेस ऑफ बिजनेस, क्या ये व्यापार की देवी से, या सॉरी, क्या ये व्यापार की देवी का फ्लाइंग इन दी फेस यानी अपमान नहीं था? क्या ये व्यापार की देवी से कहना नहीं था कि वो मेरी अवहेलना कर दें, मुझे डिसरिगार्ड कर दें? केवल एक या दो दिन ही हुए थे जब से हमारे संबंध अच्छे हुए थे। व्यापार की देवी से एक या दो दिन से ही हमारे संबंध अच्छे हुए थे, इसे कहने का तात्पर्य है कि इससे पहले हमारे संबंध अच्छे नहीं थे, क्योंकि हमेशा ही मुझे नुकसान होता था। ये पहली मर्तबा, पहली बार था जब मुझे इतना बड़ा लाभ हुआ था। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि व्यापार की देवी से मेरे संबंध अच्छे हुए केवल एक या दो दिन ही हुआ था। अब मैं नहीं चाहता था कि जो संबंध बिल्कुल अभी अभी अच्छे हुए हैं उनको एकदम से ख़राब कर दिया जाए, तोड़ दिया जाए। यहाँ से आगे हम अब सीखते हैं स्टूडेंट्स, इस पर ध्यान देंगे आप। देखें, मैंने विचार किया, there is no fury. Fury means आपको बताया था मैंने, फ्यूरी यानी क्रोध होता है, जिसको आप एंगर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एंगर। एंगर यानी क्रोध, ठीक है ना।
कि there is no fury like a woman scorned, यानी कोई भी क्रोधित नहीं होता है like a woman scorned, woman यानी महिला से अधिक, स्कॉर्न्ड यानी तिरस्कृत, तिरस्कृत, उपेक्षित, यानी कोई भी उपेक्षित महिला, कोई भी तिरस्कृत महिला से ज़्यादा क्रोधित नहीं होता। यानी अगर मैंने व्यापार की देवी के इस आज्ञा का तिरस्कार कर दिया, इसकी अवहेलना कर दी, तो उनसे ज़्यादा क्रोधित कोई भी नहीं होगा, वो बहुत क्रोध करेंगी। और यह भी हो सकता है कि it would probably, कि प्रोबेबली यानी संभवतया, बी यानी हो जाएगा द एंड ऑफ मी, ऐसा भी हो सकता है कि it would probably be the end of me, मेरा तो अंत हो जाएगा। सिटी मैग्नेट्स आर सक्सेसफुल, मेरा तो अंत हो जाएगा। मेरा अंत होने से कहने का तात्पर्य है मेरे इस दूसरे चरण का जो सफल व्यापार मैंने शुरू किया है उस सफलतम व्यापार का मेरा समापन हो जाएगा। और city magnates are successful, city यानी शहर के, मैग्नेट्स यानी व्यापारी, आर सक्सेसफुल यानी सफल रहते हैं, प्रोबेबली यानी संभवतया, जस्ट because, because यानी क्योंकि, वो इसलिए सफल रहते हैं क्योंकि they don't do these foolish, क्योंकि वो व्यापारी डोंट डू यानी नहीं करते हैं, दीज यानी ऐसी, फुलिश यानी मूर्खतापूर्ण, इम्पल्सिव यानी क्या था, भावुकता भरी, और थिंग्स यानी कार्यों को। शहर के व्यापारी केवल इसलिए सफल रहते हैं क्योंकि वो मूर्खता से भरी हुई ये भावुकतापूर्ण कार्य नहीं करते, क्योंकि जो कार्य मैं करने जा रहा था वो निश्चित रूप से भावुकता से भरा हुआ कार्य ही था। मैं भावनाओं में बह गया था और इसलिए मैं उसको लाभान्वित करने वाला था। लेकिन आप जानते हैं कि शहर के जो व्यापारी होते हैं वो कभी भी इस प्रकार से भावनाओं में बह करके जो भी लाभ प्राप्त होता है उसका हिस्सा कुछ वापस ग्राहक को नहीं देते हैं। तो वो सफल रहते हैं क्योंकि वो भावुकता से भरे हुए मूर्खतापूर्ण कार्य नहीं करते। और impulse is the negation of magnetism, magnetism यानी सफलता, और सफलता में इम्पल्स यानी भावुकता का निगेशन यानी निषेध होता है। सफलता में भावुकता का निषेध होता है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि भावुकता में सफलता का निषेध होता है, क्योंकि जहाँ पे भावना है, जहाँ पे भावुकता है, वहाँ पे कभी भी सफलता नहीं आती। If I am to make, negation means आप जानते हैं निषेध, मैग्नेटिज्म यानी सफलता, इम्पल्स यानी अभी पढ़ा था आपने भावना। If I am to make, यदि मुझे बनना है any kind of figure, make figure, make figure यानी सफल होना, पहचान बनाना। यदि मुझे पहचान बनानी है, मुझे सफल होना है इन दिस न्यू रोल यानी इस नई भूमिका में, of fine art speculator. Fine art speculator यानी कला को परखने की, मतलब कला पारखी, यानी इस ललित कला पारखी की नई भूमिका में यदि मुझको मेक फिगर यानी सफल बनना है। सो माई थॉट्स कंटिन्यूड, मेरे विचार निरंतर चल रहे थे, क्योंकि मैं इस नई भूमिका में, ये मेरे एक नई रोल की, नई भूमिका की शुरुआत थी कि मैंने कला को परख लिया था। यदि इस कला को परखने की नई भूमिका में मुझे सफल होना है तो I must control my feelings. मुझे क्या करना चाहिए? I must control, मुझे नियंत्रित करना चाहिए माई फीलिंग्स यानी मेरी भावनाओं को। मुझे भावुक नहीं होना चाहिए और भावुक होकर के मुझे इस प्रकार से अधिक पैसा जो है किसी को नहीं देना चाहिए। अगर मुझे सफल होना है तो मुझे अपनी भावनाओं पर सबसे पहले नियंत्रण करना चाहिए। वो कह नो, नहीं। फाइव पाउंड्स कि जो पाँच पाउंड इज़ एब्जर्ड, वो कैसे हैं? बहुत बेतुके हैं। पाँच पाउंड बेतुके हैं, एब्जर्ड ये शब्द पहले भी आ चुका है। और ड्यूसियर, डूसियर मीन्स होता है एक उपहार, प्रेजेंट या गिफ्ट कैसे कह सकते हैं। A douceur of one pound यानी एक पाउंड का उपहार will meet the case. Meet the case यानी पर्याप्त होना, यानी एक पाउंड का उपहार ही पर्याप्त होगा। It will be nothing to me, अगर मैं इतनी भारी रकम में से एक पाउंड दे भी दूँगा, it will be nothing to me, ये मेरे लिए भी कुछ भी नहीं होगा। और एट एनी रेट, और किसी भी कीमत पर नथिंग सीरियस, ये ज़्यादा गंभीर नहीं होगा। But a gift of quail and manna from a clear sky. Quail and manna, a gift of quail and manna from a clear sky से कहने का तात्पर्य है अप्रत्याशित लाभ, अप्रत्याशित लाभ, ठीक है ना। वो कह रहा it will be nothing to me, क्योंकि ये रकम एक पाउंड अगर मैं दूँगा तो मेरे लिए भी कुछ भी नहीं होगा, और ये केवल a gift of quail and manna from a clear sky to dealer, और व्यापारी के लिए भी ये केवल एक अप्रत्याशित लाभ होगा, क्योंकि पाँच पाउंड भेज दूँगा तो, तो वो इस प्रकार के पत्रों की अपेक्षा करेगा, ठीक है ना, वो इंतजार करेगा कि और कोई पत्र आ जाए, हो सकता है अपने व्यवसाय पर ध्यान नहीं देगा बल्कि इसी प्रकार के ग्राहकों का इंतजार करेगा, पत्रों का इंतजार करेगा। लेकिन एक पाउंड मेरे लिए भी कोई नुकसानदायक नहीं है और एक पाउंड से उसको भी कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, उसके लिए मात्र एक अप्रत्याशित लाभ होगा। Without however doing him any harm, उसे बिना कोई हार्म, बिना कोई नुकसान पहुंचाए, क्योंकि पाँच पाउंड भेज दूं तो उसे नुकसान हो जाएगा, दस पाउंड भेजूंगा तो भी नुकसान हो सकता है क्योंकि वो अपने व्यवसाय पर ध्यान नहीं देगा। लेकिन एक पाउंड तो केवल एक अप्रत्याशित लाभ होगा जिससे उसे कोई भी नुकसान नहीं होगा। A pound will be ample, एक पाउंड जो है वो एम्पल होगा, बहुत अधिक होगा, काफ़ी होगा। Accompanied by a brief note, accompanied यानी साथ में, किसके? ब्रीफ नोट यानी एक संक्षिप्त से पत्र के, कि संक्षिप्त पत्र के साथ में एक पाउंड जो कीमत होगी वो कैसी होगी? काफ़ी होगी। उसने जो पत्र था वो लिखा, देखें, the note was to the effect, the note was to the effect यानी उसने पत्र लिखा था, पत्र में लिखा That I had sold कि मैंने सेल यानी बेच देना सोल्ड उसकी थर्ड फॉर्म है। दैट आई हैड सोल्ड कि मैंने बेच दिया था द ड्राइंग यानी उस चित्र को एट अ प्रॉफिट यानी एक लाभ कमा करके विच इनेबल्ड मी जिस लाभ ने मुझे इनेबल यानी समर्थ बनाया था to make him a present यानी उसे एक उपहार देने के लिए। तो कह रहा मैंने लाभ कमा करके उस ड्राइंग को बेच दिया और उस लाभ जो मुझे प्राप्त हुआ है उसने ही मुझे, उस लाभ ने मुझे एक उपहार देने के लिए योग्य बनाया। Because it was an old because यानी क्योंकि इट वॉज़ एन ओल्ड यानी यह एक पुराना एंड परहेप्स यानी शायद ऑड यानी एक विचित्र बिलीफ ऑफ माइन ये शायद एक पुराना और मेरा बहुत ही विचित्र सा विश्वास है। दैट वन शुड डू कि वन यानी किसी भी व्यक्ति को शुड डू यानी करना चाहिए दिस काइंड ऑफ थिंग यानी इस प्रकार का कार्य। किस प्रकार का कार्य? कि जब भी किसी को लाभ मिल जाए तो थोड़ा लाभ का हिस्सा दूसरे व्यक्ति को भी देना चाहिए। उसने लिखा, मैंने कहा ये मेरा विश्वास है कि good luck should be shared, कि गुड लक यानी अच्छे भाग्य को शुड बी शेयर्ड यानी बांटा जाना चाहिए, क्योंकि मेरा भाग्य अच्छा है, मेरा भाग्य अच्छा है तो मैं चाहता हूँ कि अपने अच्छे भाग्य को दूसरे लोगों के साथ मैं भी साझा करूँ, और इसीलिए मैं ये जो थोड़ा सा एक उपहार है मैं इसमें देना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जो ड्राइंग थी उससे मैंने लाभ कमाया है। I had the envelope in my pocket, I had the envelope in my pocket यानी मेरी जेब में वो लिफाफा रखा हुआ था। कंटेनिंग, कंटेनिंग यानी जिसमें निहित था लिफाफे में, द नोट यानी वो पत्र, एंड अ चेक यानी एक चेक रखा हुआ था। When I reach the club for lunch यानी जब मैं लंच करने के लिए क्लब में पहुंचा तो एक लिफाफा मेरी जेब में था, जिस लिफाफे के अंदर वो पत्र था और एक चेक रखा हुआ था। चेक कितना? एक पाउंड का। एंड दैट आफ्टरनून और उस दोपहर को, अपराह्न दोपहर के बाद, I played bridge so disasterly कि I played यानी मैं खेला था, ब्रिज यानी एक कार्ड्स का गेम है, ताश का खेल है, मैं उस ब्रिज को खेला था सो डिसास्टरसली यानी इतना बुरी तरह से, that I was glad I had not posted it कि मैं खुश था कि मैंने उसको पोस्ट नहीं किया था। इसका मतलब था कि वो ताश के खेल में पूरी तरह से हार गया था। आफ्टर ऑल आखिरकार, सो माई थॉट्स रैन, मैंने फिर से विचार किया, as I destroyed the envelope मैंने जब उस लिफाफे को फाड़ा, एंड कंटेंट्स यानी और उसके अंदर रखे हुए जो कंटेंट्स थे उनको भी मैंने जब नष्ट किया तो मैंने विचार किया। सच बार्गेन्स के इस प्रकार के मोल भाव are all part of the game, ये सब खेल के हिस्से हैं। बाइंग एंड सेलिंग यानी बेचना और ख़रीदना, सॉरी खरीदना और बेचना are a perfectly straightforward matter. ये परफेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड यानी बिल्कुल सीधा साधा सा मैटर यानी मामला है बिटवीन डीलर एंड कस्टमर, किसके? ग्राहक और दुकानदार के बीच में, क्योंकि बेचना और खरीदना दुकानदार ग्राहक के बीच का सीधा सा मामला है। The dealer asks as much as he thinks, जो व्यापारी है वो आस्क्स यानी माँगता है, as much as much as यानी उतना अधिक जितना अधिक वो थिंक्स यानी सोचता है कि he can extort यानी वो ऐंठ सकता है, क्योंकि दुकानदार जो है वो उतना। हाँ विद्यार्थी थोड़ी असुविधा हुई थी, तो देखें वो कह रहा है कि जो डीलर होता है वो उतना अधिक अपने ग्राहक से मांगने का प्रयास करता है जितना उसको लगता है कि वो एक्सटॉर्ट यानी ऐंठ सकता है, जितना प्राप्त कर सकता है किसी भी वस्तु की कीमत को। और जो ग्राहक होता है हैविंग पेड इट यानी इसको अदा करने के बाद इज़ अंडर नो ऑब्लिगेशन, उस कोई वो किसी प्रकार की उसकी बाध्यता नहीं होती है whatever to the dealer यानी उस विक्रेता के प्रति, और the incident is close यानी घटना जो है समाप्त हो जाती है। मतलब कहने का तात्पर्य है कि जितनी भी रकम मान लो पाँच रुपये, दस रुपये, सौ रुपये जितने भी किसी दुकानदार ने मांगे और ग्राहक ने अगर पूरी पूरी रकम उसको दे दी है तो फिर उस दुकानदार के प्रति उसकी किसी प्रकार की कोई बाध्यता नहीं होती है। तो ये घटना समाप्त होती है जो कि ई बी लुइस के ल्यूकस के द्वारा ये कहानी लिखी गई है, ठीक है ना। और हम अब देखेंगे अगले वीडियो में इसका जो भी पोर्शन होगा, ठीक है। तब तक आप पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।